Hello my youtube friends, आज जो मैं वीडियो बना रही हूँ, यह हम border पर बना रहे हैं, यह आप इसका बहुत easily design trace कर सकते हैं, यह यह इस तरह से आपने curve बना के इसको फिर double कर लेना है, यह बहुत easily हो जाएगा और यह इसे आप screen को still करके, तो यह वाला design आप enlarge करें उसके उपर और फिर यह आप trace कर सकते हैं, यह मैं इसमें six strands use कर रही हूँ, आप कोई सा भी color use कर सकते हैं, जो आपके address के according हो, इसको मैं haering bone stitch के साथ बनाऊंगी और इसमें आपने बहुत close haering bone stitch बनाना है, झाला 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 कि बनाप minप बनानους नोय कर मैं इसाथ भी कि आप मुना जयूख हूएँ झाल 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 अब यह flowers जो हैं यह हम certain stitch के साथ बनाएगे कर दो तो आऑशेई जो का संवाना भर बनाएगे कर दोटीजझ से बनाएगे कर दो कि अधित बनाएगे करते हैं यह हम जो दो कि अधित एंगे दूदक महला भर खार थाल थाधे कर दो हम पहित अब हम इस जगा पे परल लगा देंगे अगर आप परल नहीं यूज़ करना चाहरे तो आप यहाँ पे इसे सिंपल साटिन स्टेच के साथ बना सकते हैं या फ्रेंच नॉट्स के साथ आप यह सरकल बना सकते हैं कर अ कर। आप Li से यहाँ, कर दो करते हैं हैं आप यू ऑभा का परल आप यहाँ घिंगे साथ बना सकते हैं यहो हम वहाँ वा़ वाव कर किस यहाँ कर दो दो आप शुफ़ यहाँ गतलताशीत मीवाँ और यहां पर भी हम इसमें परल भी लगा सकते हैं, गोल्डन बीड भी लगा सकते हैं और हम प्रेंच नॉट भी बना सकते हैं इसी तरीके से मैं इन सब को येवाल जो फ्लावर्स हैने इडिफेरंट कलर्स के साथ बनाऊंगी works और यवाला मैं सेम इसी दर असे बनाऊंगी जैसे मैंने इनके लिए मैं यहां पर यह रेड वाला बनाया है, यहां पे मैं येलो यूज़ करूंगी, यहां पे परपल वाले के साथ बनाऊंगी, इस तरह से डिफ्रेंट शेड जो भी आप यूज़ करना चाहें, वो यूज़ कर सकते हैं, और यह बॉर्डर है, यह आप कहीं भी बना सकते हैं, आप अपने ट् समाल हो सकता है, आप कहीं भी बनाएं, बहुत एजीली बन जाते हैं, तो यह था हमारा आज का स्ट्विच, होफिल यह आप लोगों को पसंद आया होगा, प्लीज यह से अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे पेज पर लाइक करें, तेंक यू.